Hello students, welcome to MBBS ASIST. Myself doctor Lokendra Singh. तो आज के वीडियो में मैं जनरली बात करूंगा कि Madhya pradesh NEET 2024 की कट ऑफ क्या रहने वाली है स्टेट कोटा के थ्रू। ओके, तो इस कट ऑफ का एनालिसिस करने के लिए मैंने पिछले पाँच से छः साल का डाटा कलेक्ट किया है और उसके आधार पर हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर कट ऑफ का जनरली क्या ट्रेंड रहता है M.P के अंदर, ऑल इंडिया के कट ऑफ से किस हिसाब से डिफर करती है, रैंक का क्या इफेक्ट होता है, क्या क्या कैटेगरी का इफेक्ट होता है, वो सारी बातें आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। ओके, तो इसके साथ हम स्टार्ट करते हैं NEET 2024 की Expected Cut Off. इसके लिए हमने प्रीवियस फोर इयर्स का डाटा यहाँ पर कलेक्ट किया है, फाइव इयर्स का। तो इसमें हम देख पा रहे हैं कि NEET 2019 की जो कट ऑफ थी जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है, जनरल कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ थी वो कितनी थी, three two eight eight nine, मतलब बत्तीस हज़ार आठ सौ नवासी रैंक पर जनरल कैटेगरी को कॉलेज मिला था, ठीक है। और आप ए I Q की बात करें, all India quota, all India quota की जो कट ऑफ थी 2019 में वो कितनी थी, 2019 में ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ जो थी वो थी 582 marks. Okay, 582 marks थी हमारे पास 2019 में, ठीक है। तो जनरल कैटेगरी को स्टेट कोटा के थ्रू, ठीक है, एस क्यू मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, S Q means state quota, ठीक है, स्टेट कोटा के थ्रू जो ऑल इंडिया रैंक थी हमारी, जो ऑल इंडिया रैंक थी उसमें बत्तीस हज़ार आठ सौ नवासी पर 2019 में कॉलेज मिला था, पैंतीस हज़ार नौ सौ छियालीस पर आपको obc में कॉलेज मिला था, और ई डब्ल्यू एस में आपका जो कॉलेज मिला था वो मिला था आपका कितने पर, छत्तीस हज़ार तीन सौ आठ पर, और एस सी के अंदर एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ दो पर कॉलेज मिला था, और वहीं एस टी कैटेगरी के अंदर आपका जो कॉलेज मिला था वो मिला था दो लाख पचहत्तर हज़ार पाँच सौ तैंतालीस, ठीक है। और ऑल इंडिया की जो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ थी 582 थी, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं ये जो कट ऑफ की क्रोनोलॉजी है किस हिसाब से डिफर करती है। अब हम बात करें जैसे 2020 की, तो 2020 में ऑल इंडिया का जो कट ऑफ था वो हमारा कितना बढ़ा, ये हमारा 611 और 612 मार्क्स गया था ऑल इंडिया का कट ऑफ। ओके, देखिए कट ऑफ बढ़ा, लेकिन आपका जो स्टेट कोटा से जो रैंक हमारा ऑल इंडिया रैंक था उसमें कॉलेज कितने पे मिला, बयालीस हज़ार अस्सी। पहले कितने पे मिला था, बत्तीस हज़ार आठ सौ नवासी, मतलब कट ऑफ बढ़ा कोई बात नहीं है, लेकिन रैंक हमारी क्या है, ज़्यादा रैंक पर भी हमें कॉलेज मिल गया स्टेट कोटा के through. All India cut off बढ़ा मानते हैं, लेकिन स्टेट कोटा के थ्रू हमारे पास रैंक ज़्यादा रैंक पर कॉलेज मिल रहा है, मतलब स्टेट में इफेक्ट नहीं पड़ा उतना, ठीक है। obc में भी देखिए लगभग दस हज़ार रैंक का यहाँ पे इफेक्ट देखने को मिल गया हमें, ठीक है, दस हज़ार रैंक ज़्यादा को कॉलेज मिला, ठीक है, दस हज़ार रैंक ज़्यादा को। और अगर एस सी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे तो एकदम से बहुत ज़्यादा हालात एकदम बहुत ज़्यादा अच्छे हुए बच्चों के लिए, तो एक लाख उन्नीस हज़ार से डायरेक्ट एक लाख इक्यावन हज़ार चला गया, लगभग आपका पैंतीस हज़ार का डिफरेंस आ गया, ठीक है। और एस टी कैटेगरी में हमारे पास पाँच हज़ार का डिफरेंस आ गया, ठीक है। तो ऐसे ही बात करें हम, ठीक है, पाँच हज़ार नहीं, एस टी कैटेगरी में हमारे पास पचास हज़ार का डिफरेंस आया, ओके। एस टी कैटेगरी के अंदर पचास हज़ार का डिफरेंस आया, एस सी कैटेगरी के अंदर पैंतीस हज़ार का डिफरेंस आया मात्र। और देखिए ऑल इंडिया का कट ऑफ बढ़ा, कोई फर्क नहीं पड़ा उसका, लेकिन स्टेट से तो अपना कॉलेज मिल रहा है। ऐसे 2021 में क्या हुआ, ऑल इंडिया का जो कट ऑफ था वो था हमारे पास 595, पेपर टफ था। तो देखिए पेपर टफ था इसलिए हमारे पास फिर भी स्टेट कोटा के थ्रू जनरल कैटेगरी में पैंतालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर रैंक पर कॉलेज मिल गया, ठीक है। फिर भी कोई बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ा, पैंतालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर रैंक पर कॉलेज मिल गया आपको 2021 में। और ओबीसी में हमारे पास उनचास हज़ार आठ सौ पैंतालीस पर मिला, ई डब्ल्यू एस में पचास हज़ार आठ सौ तिहत्तर तक मिला, एस सी में एक लाख इक्कीस हज़ार चार सौ सोलह। ये थोड़ा सा ये ट्रेंड जो था फॉलो नहीं कर रहा था, जो जनरल ट्रेंड रहता है उसके हिसाब से नहीं था, बट ऐसा नहीं होता कि एस सी का कट ऑफ बढ़े, लेकिन इस बार क्या हुआ था, बढ़ गया था, ज़्यादा कैंडिडेट रजिस्टर्ड हो गए थे या फिर एस सी कैटेगरी वालों के ज़्यादा मार्क्स आ गए थे। वहीं एस टी कैटेगरी के अंदर दो लाख तिरानवे हज़ार एक सौ छियालीस पर मिला। अब हमें पता है कि दो लाख दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस इन दोनों की जो कट ऑफ था वो लगभग सेम था, वही फाइव नाइन्टी फाइव के आसपास, ठीक है। तो इनमें जो रैंक में जो डिफरेंस था वो लगभग आसपास वहीं की वहीं रहा था, ठीक है। तो कोई ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पे देखने को नहीं मिला। तो 2021 और 22 में कोई डिफरेंस नहीं था। फिर हम आए 2023 पर ऑल इंडिया में। ऑल इंडिया का जो कट ऑफ था 2023 में वो आपका कितना था, 611 नंबर, ठीक है। 2023 में 611 नंबर आपका कट ऑफ गया, ठीक। कितना नंबर बढ़ गया, 16 नंबर बढ़ गया। ऑल इंडिया का कट ऑफ बढ़ा लेकिन स्टेट का रैंक भी बढ़ गया। देखिए तो ज़्यादा रैंक पर भी आपको कॉलेज मिल गया, तिरपन हज़ार तीन सौ अड़तीस पे मिल गया, ठीक है। ऐसे ही ओबीसी में आपका पचपन हज़ार आठ सौ अस्सी पे मिल गया, ई डब्ल्यू एस में तिरपन हज़ार सात सौ पचपन पे मिल गया, ठीक है। एस सी में आपका पन डेढ़ लाख आठ सौ इकतीस पे मिल गया, ठीक है, एक लाख पचपन हज़ार आठ सौ इकतीस पे मिल गया। और आपका एस टी में तीन लाख छत्तीस हज़ार एक सौ चौहत्तर पे मिल गया। बताइए एस टी का तो बल्ले बल्ले हैं, उनके एस टी वाले बच्चों को तो बिल्कुल लोड लेना ही नहीं है एस सी एस टी वालों को, ठीक है। उनकी कट ऑफ ठीक जाएगी, मतलब उनकी ज़्यादा रैंक भी है तो उनको घबराने की बात नहीं है। और अब हम बात करने वाले हैं NEET 2024 की एक्सपेक्टेड, ठीक है। ये जो हम यहाँ पे डाटा लिख रहे हैं एक्सपेक्टेड लिख रहे हैं, ठीक है। तो एक्सपेक्टेड क्या रह सकती है, देखिए पहली बात तो ऑल इंडिया कोटा की बात करें तो ऑल इंडिया कोटा में यहाँ पर जो कट ऑफ जाने वाली है सिक्स फिफ्टी फाइव प्लस जा रही है, ठीक है। ये ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ है, ए आई क्यू मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। ऑल इंडिया कट ऑफ की जो कट ऑफ है इस बार छः सौ पचपन प्लस जाने वाली है, ठीक है।
तो देखिए जनरल में अगर किसी बच्चे की ऑल इंडिया रैंक सत्तर हज़ार के आसपास आ रही है MP में तो वो अपने आप को सेफ मान सकता है, ठीक है। वहीं obc में अगर आपकी रैंक बहत्तर हज़ार के आसपास आ रही है तो आप सेफ मान सकते हैं खुद को। ईडब्ल्यूएस में भी सेवेंटी टू थाउजेंड सेफ मान सकते हैं। और आप एससी और एसटी की स्पेसिफिकली मैं बात करूंगा, क्योंकि इसमें क्या है ना, थोड़ा सा प्रिडिक्ट करना मुश्किल होता है, ठीक है। तो देखिए दो लाख बीस हज़ार तक हम लेकर चल रहे हैं अभी कि दो लाख बीस हज़ार तक आपको मिल जाएगा, ठीक है। दो लाख बीस हज़ार आपके फोर एट्टी के आसपास जो मार्क्स आएंगे। और मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि फोर फोर सेवेंटी फाइव वाला जो बच्चा है वो श्योर नहीं है यहाँ पे, ठीक है, उसको मिल सकता है। क्योंकि लास्ट ईयर क्या हुआ था, four four forty five final cut off गई थी MP में, four forty five S C category की, ठीक है। तो तीस नंबर हम बढ़ा के चलें तो चार सौ पचहत्तर, चार सौ अस्सी इतना ही कट ऑफ बढ़ता है। देखिए एस सी एस टी और कैटेगरी का क्या होता है, जैसे कैटेगरी में अगर हमारे पास सॉरी हमारे पास general E W S O B C में अगर कट ऑफ हमारी मान लेते हैं बीस नंबर बढ़ रही है, ठीक है, तो एस सी एस टी में जो कट ऑफ है वो हमारी कितनी बढ़ती है, इसकी आधी बढ़ती है, दस नंबर, आठ नंबर, पंद्रह नंबर इतनी। ऐसा नहीं कि बीस नंबर एस सी एस टी में ही बढ़ेगा। तो हमें पता चल गया इस बार जनरल की जो कट ऑफ है वो कितने नंबर बढ़ रही है, जनरल की कट ऑफ बढ़ रही है लगभग पैंतालीस नंबर, ठीक है, फोर्टी फाइव मार्क्स का इंक्रीमेंट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली यहाँ पर एस सी एस टी की जो कट ऑफ है मार्क्स के बेसिस पर अपन बात करें तो आपका पच्चीस से तीस नंबर का इंक्रीमेंट आपको एस सी एस टी में देखने को मिलेगा, ठीक है। इसलिए हम बार बार बोल रहे हैं कि एस सी एस टी की जो कट ऑफ है और जो रैंक है वो पिछली बार जैसे तीन लाख छत्तीस हज़ार तक एस टी में मिला था, तो इस बार तीन लाख सत्तर हज़ार तक प्रोबेबिलिटी है, हो सकता है और ज़्यादा ऊपर चला जाए, ठीक है। वहीं आप एस सी में बात करें तो पिछली बार एक लाख पचपन हज़ार आठ सौ इकतीस तक मिला था, इस बार दो लाख बीस हज़ार हम मान के चल रहे हैं, इतने पे तो सेफ हैं बच्चे, ठीक है। फिर भी कई बच्चों की तो चार सौ पचहत्तर के आसपास, चार सौ सत्तर के आसपास जो रैंक आ रही हैं उन पर एस सी कैटेगरी में कॉलेज मिलने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं, ठीक है। तो general E W S O B C इनके लिए सत्तर हज़ार से बहत्तर हज़ार रैंक जिस किसी की आ रही है वो MP स्टेट में अपने आप को सेफ मान सकता है, ओके। और ऑल इंडिया कोटा के थ्रू अगर किसी को सिलेक्शन चाहिए तो उसके लिए सिक्स फिफ्टी फाइव मार्क्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया कि स्टेट और ऑल इंडिया में क्या फ़र्क रहता है, कितना मैक्सिमम हो सकता है, इतना ही यहाँ पे मैक्सिमम फ़र्क मिलेगा आपको। और MP और ऑल इंडिया की कट ऑफ में जो डिफरेंस आता है वो हर साल लगभग चालीस से पचास नंबर का आता है, ठीक है। चालीस से पचास नंबर का डिफरेंस MP की कट ऑफ में देखने को मिलता है, फोर्टी टू फिफ्टी जो ऑल इंडिया की कट ऑफ जाती है उससे चालीस से पचास नंबर कम MP स्टेट की कट ऑफ जाती है, ओके। और यहाँ पे इस बार Seat भी अगर बढ़ गई तो हो सकता है और अच्छा इजाफा हो जाए रैंक में बच्चों के, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी जो संभावनाएं हैं MP स्टेट में अगर कोई बच्चा छः सौ दस के आसपास जनरल obc में स्कोर कर रहा है तो उसको पूरी पूरी संभावना है कि उसको कॉलेज मिलेगा, हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं सिक्स हंड्रेड टेन, ठीक है। तो MP की जो कट ऑफ हम मान के चल रहे हैं MP स्टेट की सिक्स हंड्रेड टेन मार्क्स, ठीक है, टेन प्लस आप इसको लेके चलिए फॉर you are, O B C और E W S, okay, six hundred ten marks, ठीक है, थोड़ा सा इंक्रीज हो रहा है कट ऑफ, ठीक है। ये है हमारे पास U R O B C W S की। वहीं एस सी कैटेगरी की बात करें तो मैंने बताया कि एस सी का जो कट ऑफ है वो हाफ इंक्रीज होता है भाई in with respect to marks, ठीक है। जैसे इनका जो कट ऑफ है ये लगभग कितना पचास नंबर बढ़ा है इनका भी, S C S T O B C का चालीस से पचास नंबर बढ़ा है। ऐसे ही आपका एस सी का कट ऑफ कितना बढ़ेगा, बीस से पच्चीस मार्क्स, ठीक है, और मैक्सिमम आप तीस मान लो, ठीक है। तो पिछली बार जो हमारे पास एस सी की कट ऑफ थी कितनी थी, फोर फोर्टी फाइव, तो वो कितनी जा सकती है मैक्सिमम, मैक्सिमम जा सकती है आपकी फोर सेवेंटी फाइव, फोर एट्टी, ठीक है। तो ये एस सी वाले बच्चे अगर इतने रेंज में स्कोर कर रहे हैं तो उनको टेंशन लेने वाली बात है नहीं। और एस टी के लिए तो मैंने बता दिया, मार्क्स का मुझे थोड़ा सा देखना पड़ेगा उनके लिए, लेकिन एस टी वाले बच्चे तीन लाख सत्तर हज़ार रैंक तक भी कॉलेज लेंगे इस बार, है ना, एम पी स्टेट कोटा से। तो ये हमारा एम पी स्टेट कोटा का पूरा का पूरा एनालिसिस रहा, ठीक है। और अगर आपको हमसे पेड काउंसलिंग की सर्विस लेनी है तो उसके लिए आप हमारे दो नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, seven eight five one zero seven eight two four nine और six three double nine two four zero two four one double zero four. ये डॉक्टर पंकज यादव हैं, डॉक्टर पंकज यादव, और ये मेरा नंबर है डॉक्टर लोकेंद्र सिंह, ठीक है। इन दोनों में से आप किसी भी नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और पेड काउंसिल की सर्विस अपने लिए अवेल करवा सकते हैं। ये आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है इस बार, ठीक है, कि इस बार बहुत कुछ गड़बड़ होने वाला है काउंसलिंग में भी। बच्चे बहुत बहुत बच्चे अपना एकदम से हार मान चुके हैं कि सर कॉलेज नहीं मिलेगा, लेकिन इस बार ड्रास्टिक चेंज मिलेगा, हर स्टेट का कट ऑफ डिफरेंट जाएगा, सारी चीज़ें एकदम से अलग जाएंगी, ठीक है। तो MBBS ASIST को सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। All the best.